युवाओं को नशे की जद से बाहर निकालने और नशे को पूर्ण रूप से रोक लगाने को लेकर तीन जिलों की पुलिस और प्रशासन ने मंथन किया। नशा मुक्ति अभियान को लेकर अंबाला रेंज में एक कार्यक्रम आयोजित किया गया। अंबाला रेंज की आईजी भारती अरोड़ा ने इस कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि के रूप में शिरकत की। यमुनानगर के एसपी कमलदीप गोयल ने एक प्रेजेंटेशन के माध्यम से बताया कि यमुनानगर पुलिस नशा मुक्ति अभियान चला रही है और कैसे हम सब नशे पर रोक लगा सकते हैं। उन्होंने बताया कि यमुनानगर में चल रहे नशा मुक्ति अभियान को सही राह का नाम दिया गया। इसके तहत एक हेल्पलाइन भी चलाई गई है। सही राह से 21 एनजीओ जुड़ी हैं और हेल्पलाइन पर 180 कॉल आ चुकी हैं, उन्हें भी अटेंड किया गया। कुल 120 रोगियों की रजिस्ट्रेशन हुई है। 115 ओपीडी में और 5 आईपीडी में इलाज करवा रहे हैं। अब कलेसर महादेव मठ में इन रोगियों के पुनरुत्थान के लिए 15 दिन का आवासीय कैंप लगाया जा रहा है।